फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं द माइक्रोस्कोपिक और miniature form of Ohm's law के बारे में। जैसा कि आपको याद ही होगा कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने बात की थी microscopic form of current, current density, resistance, resistivity, conductance, conductivity और साथ ही concept of conductance and conductivity के बारे में। ठीक है, आज हम लोग देखेंगे कि Ohm's Law जो है उसका मिनिएचर या फिर माइक्रोस्कोपिक फॉर्म क्या है जिसका कि हम लोग लेबोरेटरी के अंदर यूज करते हैं। तो देखिए, जो हमारे Ohm's Law का क्लासिकल फॉर्मूला है वो है V is equals to में आर आई, जहां पर जो करंट है वो डिपेंड करता है V के ऊपर। ठीक है, तो हमें इसे माइक्रोस्कोपिक लेवल में या फिर माइक्रोस्कोपिक फॉर्म में बदलना है। तो हमें पता है कि जो पोटेंशियल V होता है उसका माइक्रोस्कोपिक फॉर्म होता है E मल्टीप्लाई बाय L, यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो लेंथ के या फिर एरिया के मल्टीप्लिकेशन में होती है। रेजिस्टेंस है उसको हम लोग लिखते हैं रॉ एल अपॉन में ए। ठीक है, इसी तरीके से जो आई है यानी जो करंट है उसको हम लोग लिखते हैं current density J multiply by area. ठीक है, तो अब इन सब चीज़ों को, इन तीनों चीज़ों को अगर आप लोग इस फॉर्मूला के अंदर पुट करेंगे तो आप लोग लिखेंगे E vector multiply by L is equals to में रॉ एल अपॉन में A multiply by J vector multiply by A vector. ठीक है, ए से ए जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर जो एल है वो एल से एल भी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वैल्यू निकल के आएगी ई वेक्टर इक्वल्स टू में rho multiply by J vector. ठीक है, और जो आपका रॉ है यानी कि जो रेजिस्टिविटी है उसको आप लोग लिख सकते हैं कि वन अपॉन में सिग्मा भी लिख सकते हैं। आपको याद होगा कि पिछली वीडियो में जब हम लोग कंडक्टिविटी निकाल रहे तो क्या लिखा था हम लोगों ने, conductivity sigma is equals to में वन अपॉन में रॉ यानी कि रेजिस्टिविटी, तो वन अपॉन में सिग्मा लिख सकते हैं। तो लिखेंगे E vector is equals to में जे वेक्टर अपॉन में सिग्मा, और जहां से करंट डेंसिटी जे की वैल्यू होगी J vector is equals to में sigma multiply by E vector. अब इस फॉर्मूले को ध्यान से देखिए, जे वेक्टर क्या होता है, आपका करंट डेंसिटी होता है, सिग्मा क्या है, कंडक्टिविटी है, और ई वेक्टर क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए कि आपके पास कोई कंडक्टर है, उसके अंदर आप लोगों ने ई इलेक्ट्रिक फील्ड दी, ठीक है, उस ई इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक पर्टिकुलर पॉइंट पे इसकी कुछ कंडक्टिविटी होगी और उस कंडक्टिविटी के हिसाब से ही उसकी करंट डेंसिटी यानी कि जे होगी। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मान लीजिए कि मैं इस कंडक्टिविटी को चेंज करूं यानी कि मटेरियल को चेंज कर दूं, ठीक है, कॉपर से अगर मैं फेरस कर दूं या फिर कुछ और कर दूं तो कंडक्टिविटी चेंज हो गई, और कंडक्टिविटी चेंज हुई इसका मतलब उसकी ये जो जे यानी कि करंट डेंसिटी भी चेंज हुई। करंट डेंसिटी चेंज होने का मतलब क्या हुआ, यानी कि उसके अंदर से करंट बहने की यानी कि करंट फ्लो होने की जो वैल्यू है वो भी चेंज हो गई। इसलिए आप लोग देखते हैं कि अलग-अलग मटेरियल या फिर अलग-अलग मेटल या फिर अलग-अलग कंडक्टर में अलग-अलग करंट बहता है। मतलब जितना अच्छा करंट कॉपर में बह सकता है शायद उतना अच्छा करंट फेरस में ना बहे या फिर किसी और में ना बहे, ठीक है, यानी कि ना फ्लो हो। तो फ्लो ऑफ करंट जो है वो डिपेंड करता है आपके करंट डेंसिटी पे, उस कंडक्टर की कंडक्टिविटी पे और उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर। तीनों में से अगर कुछ भी चेंज होता है तो आपका जो करंट है वो चेंज हो जाएगा। और ये जो हम लोगों ने फॉर्मूला निकाला है माइक्रोस्कोपिक फॉर्मूला, ये आप एक इलेक्ट्रॉन के लिए अप्लाई कर सकते हो। एक पर्टिकुलर कंडक्टर के अंदर एक फ्री इलेक्ट्रॉन है जो एक जगह से दूसरी जगह पे गया है, तो हम लोग देख सकते हैं कि उसका करंट किस तरीके से फ्लो हुआ है। ठीक है, तो माइक्रोस्कोपिक लेवल पे करंट को फ्लो करते हुए हम लोग देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये हो जाता है माइक्रोस्कोपिक या फिर miniature form of Ohm's law. I hope आपको समझ में आया होगा। इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई सवाल आता है, कोई क्वेरी आती है या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बताइए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you in the next one.